आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में कह रखा है कि a ball is thrown horizontally with a speed of 20 metre per second from the top of a tower, ठीक है, जिसका हाइट दे रखा आपका 100 मीटर। तो बोल रखा है कि time taken by the ball to strike the ground is, ठीक है, कितना समय लगेगा आपका इस बॉल को स्ट्राइक करने में, that is asking from the question. Okay, तो अपना कॉन्सेप्ट हमारा यहाँ पे क्या होगा कि, लाइक uh, ये मान लीजिए कि आपका यहाँ पे एक टावर है और इस टावर का जो हाइट दे रखा है that is 100 metre. Okay, और इस टावर के टॉप से uh, बोल रखा है कि टावर के टॉप से एक बॉल को फेंका गया विथ हॉरिजॉन्टली, जिसका वेलोसिटी रखा आपका 20 मीटर पर सेकेंड। ओके, अब ये बॉल क्या करेगा, ये फाइनली कुछ ऐसा पाथ क्रिएट करते हुए नीचे गिरेगा। ओके, तो अगर आप यहाँ पे देखो तो आपसे बोल रखा है कि ये बॉल अगर नीचे ग्राउंड पे गिर रहा है तो ग्राउंड पे गिरने में इसको कितना समय लगेगा। तो सबसे पहले बात कि ये जो वेलोसिटी आपका हॉरिजॉन्टली है, वर्टिकली में मतलब कि वाई डायरेक्शन में इसका कोई वेलोसिटी नहीं होगा इनिशियली। अब यदि मैं बात करूंगा इन वाई डायरेक्शन, ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं वाई डायरेक्शन में। तो वाई डायरेक्शन में अगर मैं इक्वेशन ऑफ मोशन लगाऊं तो S Y is equal to लिखूंगा एस वाई इंटू का यू वाई इंटू का टी और प्लस का हो जाएगा हाफ वाई में एक्सेलरेशन और इंटू का टाइम का स्क्वायर। अब वाई में जो हमारा डिस्प्लेसमेंट है that is 100 metre, Y में इनिशियली वेलोसिटी तो है नहीं तो ये टर्म जीरो हो जाएगा क्योंकि ये जीरो है, और साथ में जाएगा वन बाई टू, और वाई में फ्री फॉलिंग बॉडी के लिए एक्सेलरेशन होता है that is due to gravity, वो आपका होता है 10 metre per second square approximately, और इंटू का T square. Okay, one zero से वन जीरो कैंसिल कर सकते हैं तो टी स्क्वायर जो आ जाएगा it will be equal to the 20, तो टी का वैल्यू आपका आ जाएगा under root of 20 second and this will be your final answer. And from option we can say कि first is the correct one. Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।